लिमिटेड वाला रिकॉर्डर लो, है ना। अनलिमिटेड के लिए आपको वे चेक करना पड़ेगा कौन सा रिकॉर्डर अनलिमिटेड है या फिर किस पे आप काम कर सकते हो। तो मैं इस अपनी स्क्रीन हम्म हाँ, स्क्रीन रिकॉर्डर करके काफ़ी सारे आते हैं तो बहुत सारे, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि लिमिटेड वाला। सीएमडी पे कमांड प्रॉम्प्ट पे जाओ, python हाइफन हाइफन वर्जन लिखो तो आपको python का पता चल जाएगा। टेन पॉइंट सेवन ठीक है। कोई नहीं, वो लेटेस्ट हो जाएगा। पिप है twelve point twenty two point three point one. तो क्या है python जो पिप है ना वो पैकेज मैनेजर ही होता है। जब भी आपको कोई इंस्टॉल करना पड़ता है, जैसे पिप इंस्टॉल, अगर मैं Selenium लिखता हूँ तो वो Selenium पैकेज इंस्टॉल कर लेगा, क्योंकि python अकेले तो चलती नहीं है, ठीक है, उसको लाइब्रेरीज चाहिए होती है। ये python का केवल फ़ायदा है कि इसमें मल्टीपल लाइब्रेरीज आप यूज़ कर सकते हो। यही बात करता हूँ अगर जावा और दूसरी लैंग्वेजेस में, तो उसमें क्या है आपको कोड लिखना पड़ता है, ठीक है। अगर मुझे इमेज कंपैरिजन का लिखना पड़े या इमेज से कुछ निकालना पड़े तो मुझे बहुत लंबा चौड़ा कोड लिखना पड़ेगा दूसरी लैंग्वेजेस में। इवन अगर चैटबॉट भी बनाऊँ तो बहुत बड़ा कोड लिखना पड़ेगा तब। लेकिन python ने क्या है, लाइब्रेरीज दी हुई है, उन लाइब्रेरीज का यूज़ करके आप कर सकते हो, है ना। तो जैसे नोड रहता है, नोड में एनपीएम रहता है, तो ऐसी python में पी पिप रहता है। तो पिप के थ्रू आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। और जो भी कंपेटिबिलिटी है, अगर आपको जैसे अ, क्या कहते हैं कुछ एक्सट्रैक्ट करना है कहीं से, या फिर कहीं से कुछ डिटेल चाहिए है, बोट डाउनलोड करना है कोई, है ना, वो सारी चीज़ें पिप अपने आप, उनकी लाइब्रेरीज बनी हुई हैं। ये वैसे ही है कि आप अपने यहाँ से अ, खाना बना रहे हो या फिर जोमेटो से मंगवा रहे हो, ठीक है। जोमेटो आपको वो खाना बना बनाया देगा जिसकी रिक्वायरमेंट है, आपको बनाने के लिए टाइम लगेगा, और ये भी पता नहीं कि आप वो कितनी अ, वो कितना अच्छा हो सकता है, कितना कैसा हो सकता है, तो ये भी कोई गारंटी नहीं है, है ना। अनटिल अनलेस कि बस इसीलिए बोलते हैं कि python थोड़ी सिंपल है। एक तो क्या है, दूसरा सिंटेक्टिकल सिंटैक्स थोड़ी सिंपल है एज कंपेयर टू जावा और अदर लैंग्वेज, ठीक है। तो मैं जावा इसलिए कंपेयर करूँगा कि हमारे जो ऑटोमेशन में दो ही लैंग्वेज फ्रिक्वेंटली यूज़ होती हैं, जावा और python, ठीक है। वो भी जावा का, हाँ नहीं होती हैं, हो, होती हैं होती हैं, मैं सब बता रहा हूँ। तो अब क्या है कि आपकी जो मेन लैंग्वेजेस यूज़ हो रही हैं, तो आप ये मान के चलो कि एक तो सबसे पहले तो जावा आपको बहुत मिलेगी, जब भी आप देखोगे ना कि जावा के जावा विद Selenium, ठीक है, आपको python भी मिल जाएगा, python विद Selenium, आपको डॉट नेट भी मिल जाएगा, ठीक है। But dot net with Selenium के साथ ना प्राइसिंग वाला पार्ट है।
कि इसमें सारे फीचर डॉट नेट Selenium के साथ नहीं देता है, तो इसमें ये कंपनी वो यूज़ करती हैं जिनको जो लाइसेंस ले सकती हैं डॉट नेट का, है ना। तो इसमें प्राइसिंग, तो इसलिए बहुत ही कम कंपनी मिलेंगी जो कि स्पेसिफिक लिखती हैं आपके जॉब डिस्क्रिप्शन में कि we need dot net with Python, sorry dot net with Selenium, ठीक है। दूसरा आपका जावा स्क्रिप्ट यूज़ होती है, जावा स्क्रिप्ट, जावा स्क्रिप्ट के लिए आप मान के चलो साइप्रस यूज़ होता है, ठीक है। और जावा तो नॉर्मल आपका, और बाकी बहुत भी और भी और भी चीज़ें हैं, लेकिन सबसे पहले ना यही दो पे कंसंट्रेशन होता है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या है कि जो कुकुम्बर है ना, वो केवल कुकुम्बर नहीं है, ठीक है, उसको बोलते हैं बीडीडी। अब ये बी बीडीडी क्या है मैं बता रहा हूँ कि एक आपका जैसे आप ना, आप सपोज करो आपसे मैं बोलता हूँ कि यार ना मुझे ऑटोमेशन करना है, ठीक है। तो आपने कहा कि सर मैं python से यूज़ करता हूँ या फिर मैं python यूज़ करने जा रहा हूँ, तो मैंने कहा ठीक है आप python यूज़ कर लो। तो आपको मैंने बोला कि आपके तीन चार पेजेस हैं, लॉगिन पेज है, और चलो एक एक सैंपल वेबसाइट जो मुझे मिली है उसको ले लेते हैं, है ना। तो उसमें क्या है कि वो वेबसाइट मुझे बहुत सही लगी है, क्योंकि जितने लोगों को मैं पढ़ा रहा हूँ ना, मैंने बहुत सारी वेबसाइट सर्च करी है जो कि टेस्टिंग के लिए मिल सकती हैं। तो डेमो डॉट ऑटोमेशन ये वाली है, ठीक है, ठीक है। ये वेबसाइट में सबकी चीज़ें चलती हुई हैं एक्चुअली, ऐसा है कि होगी किसी की, तो इसमें क्या है सारे जो ऑटोमेशन से रिगार्डिंग है ना सारी चीज़ें हैं। सपोज करो मुझे ये वेबसाइट ऑटोमेट करनी है और आपको मैंने बोला python से करना है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, एक ये क्लास बनाओगे और इसका ऑटोमेशन करोगे कैसे भी कैसे, ठीक है। अभी हम फिलहाल ये लेके चलते हैं कि आप ऑटोमेशन करोगे, है ना, कि कुछ ना कुछ कोड लिखोगे किसी ने लैंग्वेज में और ऑटोमेशन आपको आता है, आपने कर लिया, ठीक है। ऐसे ही आपने इन सारी चीज़ों का कर लिया, बाकी बाद में आते हैं कैसे टेस्ट केस है ना। अब क्या हुआ कि अब अब आपने कहा कि जब आपको चलाना होगा तो आपने दे, आप देखोगे ना बहुत सारी आपकी क्लासेस होंगी। सपोज करो होम पेज में आपने कुछ कोड लिखा है, ठीक है, और आपने ये क्या कहते हैं रजिस्टर पेज में लिखा हुआ है, ठीक है, रजिस्टर पेज में कुछ कोड लिखा हुआ है, तो हो सकता है ये कोड और ये कोड में कुछ रिपीटेटिव चीज़ें हों, ठीक है। तो आप क्या करते हो यार, बार बार रिपीटेटिव नहीं करके इन दोनों का जो कॉमन कोड है किसी तीसरी फाइल में डाल देता हूँ, ठीक है। तो मैं करता हूँ कॉमन मैंने बनाया और उसमें कॉमन कोड डाल दिया, ठीक है, और इसमें से ना वो कॉमन कोड कॉल हो जाएगा जो है ना, इसमें कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो अब क्या है, बात तो वही हुई है ना कि होम पेज में कोड लिखा हुआ है और कॉमन कोड है, कॉमन कोड किसी क्लास से कॉल हो रहा है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, ये अब जो स्ट्रक्चरल चीज़ें आ जाती हैं, जब भी आप ना स्ट्रक्चर में काम करते हो तो वो कहता है फ्रेमवर्क, क्योंकि इसमें आपकी रीडेबिलिटी भी है। अगर यही होम पेज अगर आपका 100 लाइन का मिनिमम है, सौ सौ लाइन का आपका ऑटोमेशन स्क्रिप्ट है और वही बाद में जाके 500 लाइन की हो जाए, तो इसकी रीडेबिलिटी बड़ा मुश्किल हो जाएगी, अंडरस्टैंडेबल। अगर आप 3-4 महीने बाद भी आते हो, चलो ये तो रही 3-4 महीने की बात, अगर आपका कोई कोलीग इस फाइल को देखता है तो वो कहेगा पता नहीं क्या लिखा हो, मुझे समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो उसकी रीडेबिलिटी के लिए नाम आता है फ्रेमवर्क का, ठीक है। फ्रेमवर्क बोलते हैं कि सब कुछ सेट रहता है, सब कुछ आ, मतलब आपकी रीडेबिलिटी भी होती है, आपकी अंडरस्टैंडेबिलिटी, आपकी रिलायबिलिटी होती है, आपका आ, आपका रीयूजेबिलिटी भी होती है, आपकी रिडंडेंट चीज़ों को रिमूव करा जाता है, वो सारी चीज़ें उसमें होती हैं। तो ऐसे ही है बीडीडी, ठीक है। अब बीडीडी, हाँ बीडीडी का चक्कर क्या है, इसका नाम है बिहेवियरल ड्रिवन डेवलपमेंट, ठीक है। तो जब मैं कहता हूँ बिहेवियर, ठीक है, बिहेवियर ड्रिवन डेवलपमेंट, तो जब मैं इसका नाम लेता हूँ तो ये कहता है कि यार आप जब टेस्ट केस लिखते हो ना तो सीधा कोड लिखते जाते हो कि ड्राइवर डॉट ये, driver dot find element, driver dot वो, ड्राइवर डॉट ये, है ना, कि क्लिक करे, सेंड कीज करे, और जो भी कीवर्ड होते हैं, मेथड होते हैं, उनको कॉल करते रहते हो। लेकिन लेकिन इस चीज़ में अगर मैं बात करूँ, इसमें इन्वॉल्वमेंट किसका होगा, केवल क्यूए का, जो कि ये जानता है, करेक्ट। अब यही चीज़ आपको जस्टिफाई करनी है कि आप क्या कर रहे हो, कितना प्रोग्रेस है, तो आप कोड के थ्रू जस्टिफाई नहीं कर पाओगे, क्योंकि जो नॉन कोडर है और जो नॉन टेक्निकल बंदा है, जैसे कि आपका प्रोडक्ट ओनर हो सकता है, ठीक है, आपका मैनेजर हो सकता है, प्रोग्राम मैनेजर हो सकता है, आपका स्क्रम मास्टर हो सकता है, ठीक है, आपकी टीम में और भी लोग हो सकते हैं जो कि जिनको आप रिपोर्ट करते हो या फिर आप कंबाइंड रिपोर्ट सेंड करते हो स्टेक होल्डर्स को, उनको समझ नहीं आएगा आप कर, क्या कर रहे हो। तो बीडीडी क्या करता है, बीडीडी यूज करता है कुकुम्बर, ठीक है। कुकुम्बर क्या है कि कुकुम्बर आपको डिस्क्रिप्टिव टेस्ट केस देता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये कुकुम्बर का टेस्ट है, तो इसमें क्या है, कुकुम्बर की एक फीचर फाइल होती है, फीचर फाइल में आप ऐसे टेस्ट के लिखते हो जिससे कि जो भी लोग हैं, जो भी स्टेक होल्डर हैं, वो समझ जाएंगे आप क्या काम करो, किस फीचर पे काम करो। सपोज करो मैंने कैलकुलेटर लिखा हुआ था, ठीक है, या फिर मैंने लिखा है जीमेल लॉगिन पेज फीचर, ठीक है, एज ए यूज़र जो भी है, तो मैंने फीचर का नाम as a user I want to, इसमें लिख दो कि लॉगिन टू जीमेल, है ना, account with valid, with credential, whether it's valid और इनवैलिड।
ठीक है। अब क्या होता है कि ये तो आपने बोल दिया, अब यहाँ तक तो सबको समझ में आ जाए कि आप जो टेस्ट केस करो किस काम का है। इसमें होता है बीडीडी में सिनेरियोज रहते हैं, सिनेरियो रहते हैं, वो क्या करते हैं आपको बताते हैं कि क्या सिनेरियो है, Gmail login with valid user name, ठीक है। अब आप ऐसे करके, आप ऐसे करके इसके सिनेरियो लिख सक जाते हो, क्योंकि इसकी रीडेबिलिटी होती है, इसलिए कुकुम्बर को प्रेफर करा जाता है कि इसकी कोड के कंपैरिजन में इसकी रीडेबिलिटी होती है। यही मैं अगर कोड अगर सेलेनियम या फिर उसमें लिखता तो मैं ऐसे लिखता ड्राइवर डॉट फाइंड एलिमेंट, ठीक है, और यहाँ पे कुछ लिखता है बाई डॉट आई डी और कॉमा इसका एक्स पाथ डाल देता है ना, और डॉट सेंड कीज कर देता, ठीक है, और मैं, मैं इसी को ना पेश करता जाता, ठीक है, कि अब जाके इस पे क्लिक कर दें, ठीक है, यहाँ पे डाल दिया आपने यूज़र नेम, समटाइम कुछ ऐसा मान लो, ठीक है, कोड लिखा हुआ है, सपोज करो आप लेमैन आपको समझ नहीं आ रहा, तो जब हमें समझ नहीं आ रहा है कि ये कर क्या रहे हैं, किस पे क्लिक कर रहे हैं, करना क्या चाह रहे हैं, तो अब इसके कंपैरिजन में इसकी रीडेबिलिटी तो है, है ना, बट इसके पीछे कुछ कोड लिखा जाता है जो कि इसको कॉल करता है। फ्रंट में ये दिखेगा, बैक एंड में भले ही ये दिखेगा, लेकिन फ्रंट में ऐसा कुछ दिखेगा, जिससे कि जिस बंदे को पता करना है कि आपने कितने टेस्ट केसेस लिखे हैं, तो सपोज करो आपका टेस्ट सिनेरियो वन है, तो इस टाइप से आप दस बीस टेस्ट केस लिख सकते हो और दस बीस टेस्ट केसेस को आप प्रेजेंट कर सकते हो कि ये टेस्ट केस है, ये फाइल है, और इसका फायदा, यही फायदा है कुकुम्बर का। बिल्कुल, कि आपके सारे स्टेक होल्डर को समझाता है कि हम टेस्टिंग में टेस्ट केस इस ऑटोमेशन में क्या लिख रहे हैं। बस ये फायदा है कुकुम्बर का। कुकुम्बर कन्वर्ट नहीं, क्योंकि ये अब जब मैं बोलता हूँ बिहेवियरल ड्रिवन डेवलपमेंट, ये फ्रेमवर्क है और कुकुम्बर इसका यूज़ करता है, तो ये अपने आप खुद प्रोवाइड करता है। जब हम फ्रेमवर्क पे पहुँचेंगे तो हम इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। पहले तो हमें पढ़ना है python, फिर इसके बाद python की नॉर्मल जो फीचर्स रहते हैं वो पढ़ने हैं, उसके बाद फिर हम सेलेनियम पे आएंगे। सेलेनियम के बाद जब सेलेनियम हमारा एक हफ्ते में ख़त्म हो जाएगा, एक हफ्ते दस दिन में, फिर हम आएंगे फ्रेमवर्क पे, जिससे कि उस टाइम तक आपको ना फ्रेमवर्क बनाना आ जाएगा। फिर आप सोचोगे यार ये फ्रेमवर्क तो ठीक है, लेकिन इसमें इम्प्रूवमेंट मैं क्या कर सकता हूँ। तब आपको लगेगा कि इसमें इम्प्रूवमेंट के लिए मैं ना कुछ ऐसा बनाऊँ जिससे कि मैं किसी दूसरे बंदे को भी दिखाऊं तो उसको समझ में आए। तब आपको लगता है कि कौन सा बेटर है। फिर देखो आप चूज तो तभी करोगे जब आपके पास ऑप्शंस होगा, है ना। आज की हाँ हाँ, आपकी आज की डेट पे अगर मैं बात करूँ तो आपको भी पता नहीं है कि फ्रेमवर्क कैसे काम करता है, तो हम क्या करेंगे, पहले समझेंगे धीरे धीरे, ठीक है, कि कैसे, हाँ, कैसे सारी चीज़ें मिलके और सारे कंपोनेंट मिलके एक फ्रेमवर्क बनाती हैं और फ्रेमवर्क कैसे काम करता है। फिर उसमें इम्प्रूवमेंट के लिए फिर आप आप खुद ही ये सजेस्ट करने लगोगे कि ना कि मुझे ना इस कंपोनेंट में दिक्कत है, इसको किसी अच्छी तरीके से कर सकते हैं। फिर वी विल सर्च कि what all option we have in the market, then we find that Cucumber, Playwright और Jest और Cypress, there are multiple things, can we choose this, can we choose that, what are the advantages over this and this. ये सेम वैसे ही है कि जैसे मैं आपको बोलता हूँ आप कभी जिम नहीं जाते हो और कभी एक्सरसाइज नहीं करते हो, मैं आपसे बोलता हूँ कि जिमिंग अच्छी है, कार्डियो अच्छा है, ठीक है, वेट ट्रेनिंग अच्छी है, हाँ, तो आप जिसने अभी कहीं गया नहीं है या फिर करा नहीं है तो वो कैसे गएगा। ऐसे ये होता है कि जिसने अगर कोई कह रहा हो कि बॉयल अच्छा है कि प्योर वेजिटेबल अच्छी है, बॉयल खाना, तो जिसने कभी जिस उस डायरेक्शन में गया नहीं तो वो कभी बोल नहीं सक पाएगा, है ना। तो जब हम उस डिसीजन के लिए हो जाएंगे, क्या होता है कि हमें चीज़ों को ग्रेजुअली सीखेंगे ना, धीरे धीरे सीखेंगे, तो क्या है कि हमें उसके इन और आउट पॉइंट पता चल पाएंगे, है ना। तो आप, मैं हमेशा लोगों को रिकमेंड करता हूँ कि अगर एक टॉपिक पढ़ते हैं तो एक टॉपिक पे रिसर्च करो और उसकी प्रोग्रामिंग करो, ठीक है। उसके बाद हो सकता है अगले दिन आप उस टॉपिक पे दस क्वेश्चन पूछो मेरे से कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, है ना। तो जब तक आप समझोगे नहीं और अपने एंड से ट्राई नहीं करोगे तब तक चीज़ें यहीं स्टक रहेंगी, ठीक है। तो हम टॉपिक वाइज पढ़ते हैं। तो आपने आ, आ, क्या कहते हैं कि इंस्टॉलेशन python हो गया, पिप हो गया, पाईचार्म हो गया आपका, है ना। तो ये आप, हाँ, ये तो सिंपल चीज़ है कि आपको डाउनलोड करना है और पिप तो सीधा हो जाता है python के थ्रू और इंस्टॉल हो जाता है। अब हमने देखा वाई python, ठीक है। तो हमने देखा था कि जावा में कुछ सिंटैक्स वाली चीज़ें होती हैं और और python में थोड़ा सा सिंपल रहता है, ठीक है। सिंटैक्स वाला इतना ज़्यादा चक्कर नहीं होता है। अगर मैं सिंटैक्स की बात करता हूँ, चलो एक पहला प्रोग्राम देखते हैं। तो मैंने क्या करा, मैं मेरे में पाईचार्म में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, so I have install IntelliJ because I mean दोनों ही इंटेलीजे और python जेट बीन्स की हैं, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। हाँ, जेट बीन्स करके है और उसकी, हाँ, उसके ही प्रोडक्ट हैं, वी एस कोड भी और कई सारी चीज़ें, ठीक है। हाँ, उनका ही प्रोडक्ट है। तो कंपेटेबिलिटी आपको लेआउट से लेके थोड़ी बहुत चीज़ें बस अलग दिखेंगी, बाकी सब कुछ ऐसे ही दिखेगा, ठीक है। तो अब मैंने क्या करा कि आ, मैंने एक पैकेज बनाया हुआ था, ये python मॉर्निंग nine thirty M करके, और इसमें मैंने एक क्लास बना दी फर्स्ट टेस्ट करके, ठीक है। तो अगर मुझे वेयर इज that Eclipse मैंने खोला हुआ था, चलो खोल जाना, ठीक है। तो अगर मुझे एक क्लास बनानी पड़ती टेस्ट डॉट जावा, ठीक है। यहाँ तो नहीं बन पाएगी क्योंकि ना ये जावा फाइल आउटसाइड सोर्स, ठीक है। तो मैं दूसरे उसमें तुम्हें दिखा दूंगा कि इसमें और उसमें डिफरेंस क्या आता है। तो पहले तो इसको, तो पहले python पे ही आते हैं। तो python में इतना सिंपल है कि आपने अगर कोई फाइल बनाई है और उस पर आपको कुछ करना है, ठीक है, कुछ प्रिंट करना है, तो आपको सब क्या करना है, प्रिंट लिखोगे और सीधा आपको जो देना हो, हेलो, सबसे पहला प्रोग्राम तो वही होता है भाई शुभारंभ से, ठीक है। तो बस राइट क्लिक करना है और रन कर देना है, ठीक है, आपका प्रिंट हो जाए। अब जब यहाँ से आ जाते हो तो यहाँ भी आपका ऑप्शन आ जाता है रन का, आप यहाँ से भी रन कर सकते हो, ठीक है। दूसरा ऑप्शन आता है कि अगर आपको डिबग करना है, तो डिबग क्या है कि अगर आपको कोड में चेक करना है कि कैसे डिबग चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। हाँ, तो मैं बता रहा, ये है। तो बात करते हैं अब डिबग की, डिबग कोड। तो क्या है, आपने सपोज करो दस लाइन कोड लिखा हुआ है, है ना, और आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपको लगता है कि पांचवी लाइन पे कोड फट रहा है मेरा, ठीक है, आपकी दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, तो आपने यहाँ तक तो आपका कोड चल रहा था और यहाँ तक नहीं फट रहा था, यहाँ तक फट रहा, फट ये इस लाइन में फट रहा था। अब ये तो सात लाइन का कोड है, हो सकता है ये डेढ़ सौ लाइन का कोड हो, ठीक है, यहाँ पे वन फिफ्टी लाइन हो और आपका वन फोर्टी नाइन पे फट रहा हो, ठीक है। तो इस केस में आप क्या करोगे, अगर शुरुआत से चलाते हुए आओगे तो आपको समझ नहीं आएगा, हर बार टेस्ट केस फेल होगा, आपको समझ नहीं आएगा अनटिल अनलेस आपने लॉगिंग इतनी अच्छी नहीं कर रखी है, ठीक है। तो डिबग हमें बताता कि अगर आपको लग रहा है कि आपकी ये कंडीशन में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है तो वहां पे डिबग लगा दो, डिबग ऐसा, और हम कोड को डिबग मोड में चला सकते हैं। अब कैसे, तो ये है हमारा जावा का। तो जावा में अगर कोई भी चीज़ें मुझे प्रिंट करनी होती है तो मैं क्या करता हूँ, एक सबसे पहले ना एक उसमें भी हमने फाइल बनाई थी, इसमें क्लास बनाते हैं, इसमें लिख देते हैं सैंपल, ठीक है, सैंपल वन डॉट सैंपल वन कर, ठीक है। और सैंपल वन में अब क्या है कि अगर मैं इसमें लिखता हूँ एस बाई एस ओ, ठीक है, system dot out dot print L N, तो ये आएगा ही नहीं, क्योंकि जावा में बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, बहुत सारे कंस्ट्रेंट हैं कि आपका कोई तभी चलेगा जब मेन मेथड होगा, ठीक है। तो मेन मेथड होगा तभी आप इसको लिख सकते हो और आपको हेलो प्रिंट कर सकते हो, हेलो जावा, ठीक है, हेलो जावा तभी प्रिंट कर सकते हो। और रन करने का सब सेम मेथड है, ठीक है, आप तभी इसको प्रिंट कर सकते हो। अब डिबग क्या बोलता है कि आपको लगता है कि सपोज करो, और डिबग हर एक लैंग्वेज में सेम ही रहता है, डिबग तो एक एक्शन है, जैसे प्रिंट एक्शन है और लॉगिंग एक्शन है। तो सपोज करो आपको लग रहा है कि यार आठवीं वाले में दिक्कत है, तो आप क्या करोगे, सब जगह चलता है। सेम गोज विद python कि अगर मैंने कुछ लिखा हुआ है कोड और मुझे लग रहा है कि मेरा कोड ना, मेरा कोड एक लाइन पे प्रॉब्लम कर सकता है, तो मैं क्या करूँगा, डिबग लगा दूँगा और क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और डिबग एज कर दूँगा। सेम गोज विद अपने पे आते हैं कि मुझे लग रहा है कि इस वाले में प्रॉब्लम थी, तो मैंने क्या करा, डिबग जो भी था वो वहीं रुक जाएगा। अब देखो अगर मैं कंसोल पे आता हूँ तो हेलो वर्ल्ड पहला वाला प्रिंट हुआ, दूसरा वाला प्रिंट हुआ, तीसरे पे रुक गया। हाँ बस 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 बस, हाँ तो आपको ना इसी में प्रॉब्लम है ना, इसी में प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आपने ऐसे करा फिर आपका आगे चलेगा, ठीक है। अब ये तो हो, ये तो नॉर्मल लाइन लिखी हुई, हो सकता है आपने कोई मेथड कॉल करा हो, ठीक है। तो ये फ़ायदा होता है कि डिबगिंग का, ठीक है। तो अब क्या है कि python में ना इसीलिए सिंपल है, जावा में बहुत सारी चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं, मेन मेथड होना चाहिए, अगर मेन मेथड को आपने ये हटा दिया तो बहुत सारी कंस्ट्रेंट है, आपका ये रन ही नहीं करेगा, आपका ऑप्शन ही नहीं आएगा रन एज करके, ठीक है। बट python में ऐसा कुछ नहीं है, python में ऐसा कुछ नहीं है, आपका ब्लैंक पेज भी रन कर रहा है, ठीक है। तो python, हम्म ठीक है, चलो प्रिंट वन कर देते हैं, ठीक है। तो एक्सेप्शन देगा। देखो हर एक लैंग्वेज के कुछ गाइडलाइंस हैं कि आप ऐसा यूज़ करोगे तभी चलोगे, करेक्ट। हाँ तो आपको यहाँ पे ना आपको यही एरर दिख जाएगी। दो तरीके की एरर होती है, एक रन टाइम होती है, कंपाइल टाइम होती है। तो ये है कंपाइलिंग के टाइम पे ही एरर आ रही है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके अनरिजॉल्व, यहाँ पे जाओगे, माउस ओवर करोगे, अनरिजॉल्व प्रिंट, तो ये कह रहा है क्या ये कोई फंक्शन है जो आप क्रिएट करना चाहते थे और भूल गए, तो आप क्रिएट कर दो फंक्शन। अब जब फंक्शन क्रिएट कर दोगे तो आपका ये प्रिंट करके चलने लगेगा, है ना, है ना। तो ये इस तरीके से काम करता है। तो ये होते हैं इसके इनबिल्ट कीवर्ड, ठीक है। प्रिंट है, फॉर है, ठीक है, इंट है और, अ, क्या बोलते हैं, स्ट्रिंग है, है ना। तो ये होते हैं बिल्ट इन्स, बिल्ट इन कीवर्ड। तो इसीलिए बोलते हैं python बिल्कुल प्लेन लैंग्वेज है, सिंपल है, आ, कहीं से भी कैसे भी एग्जीक्यूट कर लेती है। तभी तो बच्चे बच्चे भी python चला सकते हैं। अगर आपको पहला कोड लिखना है तो क्या करोगे आप, सपोज करो आपको दो नंबर ऐड करने हैं, ठीक है। तो आपने क्या करा, ए, अब इसमें क्या है कि कोई डिफाइन भी नहीं करना है कि आपका नेम है कि नंबर है, वो अपने आप अंडरस्टूड करता है। ए इक्वल टू टेन लिख दिया, बी इक्वल टू ट्वेंटी कर दिया। अब आपको ये, अब आपको कोई सेमी कॉलन कुछ नहीं देना है। अब क्या करना है, अब आपको प्रिंट करना है ये नंबर। तो आप क्या करोगे, प्रिंट, हमने क्या लिखा, ए प्लस बी, बस, ठीक है। और जैसे ही आप इसको चलाओगे आपका थर्टी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको करता हूँ ट्वेंटी पॉइंट जीरो और अब इसको दोबारा से करता हूँ, तो थर्टी पॉइंट जीरो आ जाएगा, है ना। तो ये इतना सिंपल। अब मैं इसको करता हूँ अभिषेक, अब देखते हैं, ठीक है। अब ये एक्सेप्शन देगा। हाँ, क्यों एक्सेप्शन क्यों दे रहा है? क्योंकि कभी आपने नंबर में नंबर ही तो ऐड करोगे, है ना, नंबर में कोई इस, हाँ बस। अब ये अंडरस्टूड चीज़ें हैं। अगर मेरा कहीं से, अगर मुझे, मुझे तो पता ही है कि मैं अगर नम, नंबर ले रहा हूँ या फिर स्ट्रिंग ले रहा हूँ या फिर क्या है, है ना। तो एक बार ये भी देख लेते हैं, बिल्कुल। अब देखो इतनी अंडरस्टूड लैंग्वेज है, अपने आप में सबको समझ रहती है कि आप कॉन्कैटिनेट कर रहे हो स्ट्रिंग्स को, कि ए में डबल कोड में आपने कुछ असाइन कर रहा है, जैसे डबल कोड हटा दोगे वो एक्सेप्शन देगा कि भाई क्या करना क्या चाह रहे हो, है ना, कि ये कोई पैकेज है जिसको आप इंपोर्ट करना चाह रहे हो, क्योंकि हर चीज़ इसमें पैकेज बेस्ड है। पैकेज क्या है कि जैसे अभी हमने क्या है पैकेज बनाया, मैं राइट क्लिक करके python पैकेज कर रहा हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, कुछ कोड लिख रहा हूँ। हो सकता है कि आप या किसी ने मुझे कुछ कोड दिया है, सैम्पलीफाई सिंपल कोड दिया हुआ है, क्या कि रैंडम नंबर जनरेट करने का कोई एक कोड लिखा हुआ है और वो मेरे साथ शेयर करना चाहता है, ठीक है। तो सपोज करो कि अभी तक किसी ने रैंडम नंबर का कोई कोड लिखा नहीं है, है ना, सब लोगों को परेशानी हो रही है रैंडम नंबर जनरेट करने में। तो किसी एक बंदे ने करा, उसने कोड लिखा और उसको पैकेज कर दिया और लोगों को बांटना स्टार्ट कर दिया। कैसे? जैसे गिट करता है। गिट क्या करता है, ओपन लाइब्रेरीज देता है। जैसे सेलेनियम है, सेलेनियम भी तो ये कर रहा है कि ओपन सोर्स छोड़ दिया है जिससे कि लोग उसको यूज़ करें और उसको टेस्ट करें और उसको बताएं। जब आपकी डिपेंडेंसी इतनी हो जाएगी तभी आप चार्ज करोगे, करेक्ट। हर बंदा यही करता है, जियो भी तो यही कर रहा था कि पहले तो सब कुछ फ्री दिया, जब डिपेंडेंसी हो गई फिर उसने चार्ज करना स्टार्ट कर दिया। इवन हॉटस्टार भी पहले यही करता था, फ्री में मैचेस आते थे। जब आपने इतनी आपकी डिपेंडेंसी हो गई कि इसके बिना चल ही नहीं सकता, अब आपके, अब जब एक छत्र राज हो जाएगा ना फिर तो आपको देना ही पड़ेगा, क्योंकि आप यूज टू हो गए हो। अभी तो यूट्यूब जैसे है, यूट्यूब क्या कहता है कि आप स्किप कर दो ट्रायल, या अगर फ्यूचर में ऐसी पॉलिसी आ गई कि भाई आपको दस रुपये देने पड़ेंगे, उसके बिना तो आप नहीं कर पाओ, तो लोग देंगे देंगे। हाँ हाँ, एक महीने। तो अभी क्या है, वॉलंटरी है कि either I I mean if you want to go ahead with the I mean anonymous और free trial then it's okay, I mean you will face some ads, you will get some ad during the video, लेकिन ठीक है। लेकिन जब उसने ये पॉलिसी बना दी कि भाई बिना उसके होगा नहीं, जैसे एलन मस्क ने बोला था कि ब्लू टिक के बिना आपको चार्ज देना पड़ेगा, तो उसके क्या कौन सी, हाँ तो क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस हुए कि उन्होंने अपनी यूजर्स छोड़ो, तो लोगों ने क्या करा कि जैसे मैं हूँ, मेरा ट्विटर पे अकाउंट नहीं है और अ, मेरी कंपटीटर कंपनी है, क्या कहते हैं, जोमेटो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैंने एक अकाउंट बनाया, आठ सौ रुपये दिए और ब्लू टिक ले, ब्लू टिक ले लिया, ठीक है। अब क्या होगा, अब मैंने क्या करा कि अब जब मेरा ब्लू, ब्लू टिक आ गया तो लोग सोचेंगे कि ना ये ब्लू टिक वाला बंदा है, ब्लू टिक वाली कंपनी है, तो ये सही चीज़ बताएगा। <laughs> यही तो होता है, मापदंड ही यही होते हैं, पैरामीटर ही यही है। तो क्या है, तो किसी ने यही करा हुआ था कि किसी फ्लाइट के, के कोका कोला के ऊपर कुछ कमेंट कर दिया, कोका कोला के शेयर गिर गए नीचे, है ना। अब क्या हुआ, अब बिना चेक करे, बिना टेस्ट करे जब आप ये सब करोगे तो, तो ये हो गई। यही टेस्टिंग का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि आपको पता ही नहीं कोई भी ब्लू टिक ले लेगा। आपको एक गाइडलाइन सेट करनी चाहिए थी, आपको स्टैटिक डॉक्यूमेंट बनाना चाहिए था जिस पे टेस्टिंग करनी चाहिए थी कि जब भी एक, एक कोई नॉर्म्स होनी चाहिए थी ना, ऐसे ही है। तो हर, हर एक चीज़ के गाइडलाइंस है, python की भी गाइडलाइंस है कि python भी कहता है कि डबल कोट्स में लिखोगे तो ये होगा और सिंगल कोट्स में लिखोगे ये होगा, ऐसे लिखोगे नंबर होगा। क्योंकि क्या है ये कम, आप अगर आपको कुछ कंपाइलर बनाना हो तो आप क्या करोगे, एक फाइल होगी या टेक्स्ट फाइल होगी, उसको रीड करोगे लाइन बाय लाइन, ठीक है, लाइन बाय लाइन रीड करोगे। फिर आप क्या करो, अपना लॉजिक लिखोगे कि अगर इस लाइन में प्रिंट करके कोई चीज़ है तो वो मेरा फंक्शन है जो मैंने दिया हुआ है, तो उसको जिस जो भी उसके अंदर है वो तो कंसोल में प्रिंट करते। तो यही तो लॉजिक लिखते हैं ना लोग। सेकेंड लाइन को रीड करेगा, उस लाइन में अगर कोई भी वेरिएबल लिखा हुआ है इक्वल के बाद अगर वो बिना डबल कोट्स के है तो वो नंबर है। फिर उसके ऊपर लॉजिक लिखा हुआ है कि ये इसमें डिजिट है या नंबर है, सिंगल है क्या, तो ये मतलब ऑब्वियसली बहुत तगड़े कोड लिखे जाते हैं और अ, बहुत तगड़ी मैकेनिज्म लिखी जाती है, तो आप भी कंपाइलर बना, इसलिए तो सब लोग कंपाइलर नहीं बना पाते ना। अब तुम देखो धीरे, हाँ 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 हाँ, तो अब देखो, अब कहने को तो अधिकतर जो इंडियंस हैं वो बाहर काम कर रहे हैं, है ना, और एम एन सीज़ में काम कर रहे हैं, IT company में अच्छा खासा इंडियंस का कंट्रीब्यूशन है। लेकिन आप देखो, जब मैं एक सर्च इंजन की बात करता हूँ तो हमारा कोई सर्च इंजन नहीं है, है ना। तो हम इतना इतना ज़्यादा डिपेंडेंसी है, जबकि वहाँ काम हम ही लोग कर रहे हैं। हमारा सीईओ भी, हमारे मतलब इंडियन सीईओ भी है, और इवन अगर कोई ऐसा क्लासरूम प्रोग्राम भी नहीं है, वो सीईओ भी आईआईटी से है, तो इवन आईआईटी ने भी नहीं सोचा कि यार सर्च इंजन पे ही काम करें, साला एक कोर्स ही ऐसा रख देते सर्च इंजन के बेस पे, एक कंपनी खड़ी हो जाएगी। तो आप समझो ना, गूगल सबसे ऊपर है। तो ये तो फिर अलग चीज़ है। तो आते हैं फिर अब दूसरा चीज़ होता है कि ये तो अगर आपको एक नंबर डिफाइन करना हो तो आपको सीधा एक वेरिएबल लेना है और उसमें डाल देना है, ये नंबर हो जाता है, ठीक है। अब दूसरा क्या है, अगर आपको कोई स्ट्रिंग करनी थी तो आपने क्या करा, एक स्ट्रिंग ली, उसमें लिख दिया अभिषेक, ठीक है। तीसरा क्या था, तीसरा अगर आपको कोई फ्लोट करना था तो आपने फ्लोट में डाल दिया 20.5, ठीक है। चौथा क्या था, अब आते हैं, ये तो नॉर्मल डेटा हो गई, ठीक है। अब आपने कहा कि अगर मुझे मल्टीपल डेटा स्टोर करने हो तो, ठीक है, तो आता है लिस्ट। ठीक है, अब list as this name suggest it will contain multiple values. ठीक है, तो मैं आपको एक हिंट दे रहा हूँ, ठीक है, और हिंट क्या, आप इसको, आपको ज़िंदगी भर ये याद रहेगा। जब भी मैं लिस्ट बोलता हूँ python की, तो आप लास्ट का टी देख रहे हो, टी बोलता है कि ये ब्रैकेट है, लग रहा है सिमिलर। तो जब भी लिस्ट आएगा तो आप मान के चलो आपको ब्रैकेट के अंदर वैल्यूज लिखनी है। ठीक है, कि अभिषेक है और नयन है, ठीक है, और आगे आप मान के चलो कोई एक्स वाई जी भी है, कोई भी है, ठीक है, तो ये हो गया। तो python में डेटा, डेटा टाइप थे। अब लिस्ट हम समझ गए कि ये तो लिस्ट हो गया, कि मुझे पता चल गया जैसा लास्ट वाला है तो ऐसे आप कभी कंफ्यूज नहीं हो। किसी ने कहा कि प्लीज़ डिफाइन ए लिस्ट, अब आपको यही समझ नहीं आ रहा है कि इसमें कौन सा ब्रैकेट लगे, तो आप इस टी से समझ जाना इसमें कौन सा ब्रैकेट है, क्योंकि दीज, हाँ हाँ, ये डेटा टाइप है, ये जितने भी चल रहे हैं वो डेटा टाइप है। ठीक है, ये क्या है आपका इंटीजर है, इंट, ठीक है, ये हो गया आपका स्ट्रिंग, ठीक है, ये हो गया आपका फ्लोट, ठीक है, और ये हो गया आपका लिस्ट। ठीक है, अभी फिलहाल जो इनकी नॉर्मल चीज़ें पढ़ते हैं, जो लिस्ट की डेफिनेशन आएगी वो आगे चैप्टर में आएगी, तो हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे कि लिस्ट का यूजेस क्या है। देखो, हमें चीज़ों को याद नहीं करना है, खासतौर से लैंग्वेज में। लैंग्वेज इज लाइक मैथमेटिक्स. आपको अगर इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन और आपको ट्रिग्नोमेट्री का लॉजिक पता चल गया कि कैसे वो 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री और जो आपको पाइथागोरस थ्योरम में कैसे है काम करती है, तो आप ना चुटकियों में कोई भी ट्रिग्नोमेट्री प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। सेम गोज विथ लैंग्वेजेस, कि लैंग्वेज में आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया कि इसको यूज यही क्यों करना है, ऐसी क्या जरूरत आ गई कि मैं लिस्ट यूज करूं, मैं तो ये भी यूज कर सकता था। ठीक है, तो अगर हमने ये समझ लिया तो आप क्या है, आपकी जो डिबगिंग स्किल है और एक्सप्लोरिंग स्किल है वो अच्छी हो जाएगी, है ना। कि फिर आप क्या करोगे ना कि लिस्ट की जगह ये यूज करता हूँ स्ट्रिंग, क्या एरर आती है, फिर आपको नई चीज़ सीखना, आप डेली नया सीखोगे। अब सेम गोज आता है दूसरा, एक होता है टपल, ठीक है, इसको बोलते हैं सॉरी टी यू पी एल ई। अब जब मैं बोलता हूँ टपल, ठीक है, अब टपल में देख रहे हो ई कैसा है, राउंड, तो इसमें टपल जब डिक्लेयर करते हैं राउंड करते हैं, ठीक है। तो इसमें भी सेम चीज डिफाइन होती है, हम इसके डिफरेंशिएशन बाद में पढ़ेंगे कि टपल कब यूज होती है और लिस्ट कब यूज होती है, ठीक है। पहले डेटा टाइप में पढ़ लेते हैं। अब दूसरा क्या है, अब टपल हमने देखा, टपल को डिफाइन करने के लिए ये, ठीक है। अब आते हैं, अब आते हैं आपको कोई अगर आपको कोई रेंज डिफाइन करनी है, ठीक है, तो लिस्ट हो गई, टपल हो गया, एक और होता है सेट, ठीक है। अब सेट, अब इसके अलावा कौन सा ब्रैकेट बचा बताओ? करली ब्रैकेट बचा ना, हाँ ठीक है। अब अब इसमें आ जाता है करली वाला आ गया, बस ये ये आपको अपना कभी भूलेगा नहीं, क्योंकि आपको याद नहीं करना है, आपको समझना है कि भाई लिस्ट आप जैसे जैसे यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे आपको पता चल जाए। इसमें ई कर्व में है, सर्कल टाइप का है तो सी हो जाएगा, बाकी बचा हुआ ब्रैकेट सेट आता है। तो ये तीन डेटा स्ट्रक्चर हैं, सॉरी डेटा टाइप्स हैं जो कि ज़्यादा यूज़ होंगे जब कभी अच्छी प्रोग्रामिंग करेंगे हम, ठीक है। नॉर्मल तो देखो स्ट्रिंग नंबर तो यूज़ होते ही है, तो हम यूज़ करेंगे इसको। तो ये हो गया सेट, ठीक है, तो ये हो गया सेट। अब इसको अगर मुझे प्रिंट करना है, ठीक है, अब प्रिंट करने का कितना बढ़िया तरीका है, हम क्या करेंगे, python में कुछ लॉजिक लिखना नहीं है, ठीक है। इसमें क्या करें, प्रिंट लिखो, और अगर आपको इंटीजर करना है आपने एक्स कर दिया, सजेशन आने लगा। आपको स्ट्रिंग करना है आपने एस लिख दिया, ठीक है। आपको प्रिंट में आपको फ्लोट लिखना है वो भी आ जाएगा। आपको प्रिंट में लिस्ट लिखना है, लिस्ट आ जाएगी। ऐसे ही सारे आपके आते जाएंगे। ठीक है, लिस्ट हो गया, टपल हो गया और सेट हो गया, ठीक है। अब इसको करते हैं एग्जीक्यूट। कैसे करते हैं, राइट क्लिक करके बस एग्जीक्यूट करना है। तो आपके देखो इसी मैनर में सारे आ जाएंगे, ठीक है। अब अब बाकी क्या होता है कि अगर आपको कोई नंबर प्रिंट करना है तो ये आते हैं बिल्ट इन कीवर्ड, है ना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा अब एक चीज़ और आपको पता चलेगी, ठीक है, प्रिंट करते हैं जीरो टू फाइव, ठीक है, कि वो बताता है कि आपकी रेंज क्या है, ठीक है। और अब एक लास्ट जो होता है वो तो आपको ही पता है कि हम लिख देते हैं ना फ्लैग ट्रू और फॉल्स, है ना। तो ट्रू और फॉल्स को लिखने के लिए अगर इसको ये ट्रू और flag one equal to false, हाँ, तो ये फ्लैग मतलब ये भी डेटा टाइप ही है। अब ये कब जरूरत पड़ती है, जब आप कंडीशन लिखते हो ना, इफ अगर ये कंडीशन ट्रू है तब यहाँ आ जाए, तो क्या होता है आप ट्रू को कहीं ना कहीं तो स्टोर करोगे ना, तो ये होता है बूलियन टाइप का। बूलियन मतलब डिसीजन, डिसीजन ले सकता हूँ मैं, ठीक है, तो ये होते हैं बूलियन। तो इनकी ज़रूरत क्या करती है कि मैं अगर किसी वेब पेज पे जा रहा हूँ और मैं चेक करूँ क्या मेरा जीमेल पेज खुल रहा है, अगर खुल रहा है तो आगे बढ़ जाए, if flag is true then आगे बढ़ जाए, if flag is false then exception दे दे या फिर मैसेज प्रिंट कर दे। तो इस टाइप से होता है आपका डेटा टाइप। ठीक है, तो आज के लिए हमने एक चीज़ कवर करी है जो कि हमारे सेशन का था कि हाँ ये हाँ वाई python और ये डेटा टाइप। ठीक है, तो अब क्या है कि हमें ये पता चल गया कि python क्यों यूज़ करते हैं, सिंपल है और बहुत सारी लाइब्रेरीज हैं, बहुत सारी चीज़ें जो कि नॉर्मल लैंग्वेजेस में नहीं कर सकते, python ईजिली कर सकती है। ठीक है, ईजी टू लर्न है, ईजी टू यूज़ है, कंपैटिबिलिटी है मल्टीपल चीज़ों के साथ कि आप सेलेनियम के साथ कोई भी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी यूज़ करो, कुछ भी कर लो। सिंटैक्टिकल बहुत सिंपल है। जावा में आपको ना सेमी कॉलन अगर ये भूल जाओ ना तो आप आपकी सौ लाइन लिखी हो, अगर आपका कंपाइलर एरर नहीं दे रहा है ना तो आपको समझ नहीं आएगा। यहाँ तो चलो एरर दे दिया यहाँ पे, ठीक है, आप समझ नहीं पाओगे मैंने गलती कहाँ करी है, है ना। तो और python आपको ये सारी चीज़ें आराम से कर देता है। ठीक है, तो ये तो था इसका। और टेस्ट वेबसाइट हमने एक निकाली थी सेलेनियम के लिए, अगर हम सेलेनियम यूज़ करेंगे, ठीक है, तो हमने ये भी दे दी थी, कौन सी इसमें लिख देते हैं, ये टेस्ट वेबसाइट हम आगे यूज़ करेंगे। ठीक है, तो ये मैं शीट भी शेयर करता जाऊंगा और वीडियो वीडियो भी शेयर करता जाऊंगा आपके ड्राइव व्राइव पे और उसी की बेसिस पे। ठीक है, तो ये चैप्टर हमने कवर कर लिया, तो हम इसी वाइज चलेंगे, है ना। तो इसमें मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें कवर कर ली हैं और हो सकता है कि कुछ एक चीज़ें जल्दी जल्दी कवर हो जाए हमारी। ठीक है, तो क्या है कि हमें बेसिकली प्रैक्टिकल सीखना है रेदर देन कि थियोरेटिकल, है ना, जिससे कि आप प्रोग्रामिंग करो। देखो जब आप, आप जब प्रोग्रामिंग करोगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा ये यूज़ क्यों कर रहा हूँ, इसकी जगह कुछ और कर सकता हूँ, इसको क्यों नहीं कर सकता, उसको क्यों नहीं कर सकता। आगे क्वेश्चन आएंगे मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है, नहीं आएगा सॉल्व तो हम देख के कहीं से चेक करके आएंगे कि इसका क्या सॉल्यूशन हो सकता है। ठीक है, ठीक है फिर ओके, थैंक यू।